तो गाइस आज की इस वीडियो का topic है best curve display smartphone under 20000। जो कर्व डिस्प्ले आपको वो मोस्टली फ्लैगशिप स्मार्टफोन में देखने को मिलती थी, जैसे कि सैमसंग की नोट सीरीज के अंदर मिलती थी ज़्यादातर है पहले के टाइम पे, और अभी के टाइम पे तो 25 से तीस हज़ार रुपए के फोन्स में भी मिल जाती है, लेकिन उनके अंदर कॉम्प्रोमाइज करा जाता है। लेकिन गाइस इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर आने वाली बेस्ट कर्व डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन के बारे में। देखो यहाँ पर आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की स्मूथ डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एमोलेड है और काफी ब्राइट डिस्प्ले मिलेगी। एंड इसी के साथ आपको एक काफी ज्यादा पावरफुल चिपसेट मिल जाता है, जिसमें आप 60 एफपीएस की गेमिंग कर सकते हो, कूलिंग सिस्टम का सपोर्ट मिल जाता है, 68 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है और सोनी का सेंसर मिल जाता है। देखो यहाँ पे मैं कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करूंगा, साफ साफ वे में आपको बताने की कोशिश करूंगा, जिससे आप अपना डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपका जो तीसरे नंबर वाला स्मार्टफोन है, जो कि लावा की तरफ से आता है, अग्नि टू फाइव जी स्मार्टफोन है। और अभी के टाइम पे क्या है कि लावा काफी अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा है, क्योंकि गाइस कम बजट के अंदर काफी अच्छे फ्लेक्स स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है, वो भी वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो सबसे पहले इसकी जो डिजाइन है ना, वो एकदम यूनिक टाइप की डिजाइन आपको देखने को मिलती है इस बजट के अंदर। एकदम बैक में आपको ग्लास बॉडी देखने को मिलती है, जो कि एकदम प्रीमियम है। एंड इसके अलावा ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है एंड 8.7 एम एम की थिकनेस है, 210 ग्राम का स्मार्टफोन है। यानी गाइस अगर आप इसको हाथ में पकड़ते हो ना, काफी ज्यादा भारी फील होगा और बड़ा स्मार्टफोन है। एंड अब इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, जो कि इस फोन का हाईलाइट पॉइंट है। यानी गाइस 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले है, पंच होल कटआउट के साथ मिलती है, जो कि एक कर्व डिस्प्ले के साथ आती है। और गाइस यहाँ पर आपको 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है, आउटडोर में काफी ब्राइट डिस्प्ले लगेगी एंड HDR10 certified है, वाइड वाइड एल वन का सपोर्ट मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स और डिटेल्स है ना, वो काफी ज्यादा अच्छी लगती है और देखने में भी काफी ज्यादा प्यारी डिस्प्ले लगती है। लेकिन कर्व डिस्प्ले का जो मेंटेन है ना, वो थोड़ा सा ज्यादा महंगा पड़ता है, ये थोड़ा सा ध्यान के अंदर रखना आपने। एंड कैमरे के बारे में बात करते हैं, बैक में आपको क्वाड कैमरे का सेटअप है, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का एंड 80 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो एंड इसके फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। यानी गाइस इसके जो बैक कैमरा है ना, उससे आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पर एंड फ्रंट कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे 30 एफपीएस पर। तो देखा जाए तो कैमरा क्वालिटी मुझे इस प्राइस के हिसाब से एवरेज लगी, यानी ठीक ठाक फोटो आप इससे खींच सकते हो। कैमरे से वैसे आपको कोई भी निराशा देखने को नहीं मिलेगी एंड फोटोग्राफी आप इसमें काफी अच्छी कर पाओगे, लो लाइट में डे लाइट में अच्छी फोटो निकल के आ जाती है, लेकिन वीडियो की क्वालिटी उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है। स्टेबल वीडियो मिल जाती है बट उतनी ज्यादा नहीं मिलती है। इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 वाला चिपसेट मिल जाता है और तेरह फाइव जी के बैंड्स मिल जाते हैं। एंड जो परफॉर्मेंस है ना, वो यहाँ पे प्राइस के हिसाब से सही लगी मेरे को, क्योंकि 60 एफपीएस की गेमिंग आप इसके अंदर कर सकते हो और साढ़े पाँच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। एंड अभी के टाइम पे तो गेमिंग चिपसेट नहीं है, लेकिन आपको कैजुअल गेमिंग आप इसके अंदर कर सकते हो। वेपर चैम्बर कूलिंग का सपोर्ट मिल जाता है, तो जिससे क्या होगा कि आपका स्मार्टफोन हीट नहीं होगा। एंड इसी के साथ आप four thousand seven hundred M H की बैटरी मिल जाती है, जिसमें 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो चार्जिंग डिपार्टमेंट यहाँ पर आपको काफी अच्छा मिल जाता है। एंड इसके अलावा सिक्योरिटी के लिए आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको three point five M headphone jack देखने को नहीं मिलेगा। एंड मोनो स्पीकर्स मिल जाते हैं, तो ऑडियो की क्वालिटी यहाँ पे आपको सही मिल जाती है। एंड गाइस अब फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी यहाँ पर आपको eight G B RAM two fifty six G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है अठारह हजार रुपए के बजट के अंदर। और यहाँ पे बैंक वगैरह डिस्काउंट लगा के ये कम बजट के अंदर भी सेल हो रहा था कुछ दिन पहले। एंड थोड़ा सा ध्यान में रखना एंड चेकआउट करते रहिएगा। इसके अलावा मैंने एक टेलीग्राम चैनल है जिस पर मैं शेयर करता रहता हूँ best deals and upcoming smartphone के बारे में, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। चैनल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और गाइस इसके अंदर खास बात यह है कि इसमें कोई भी एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, क्लीन एंड्रॉइड एक्सपीरियंस के साथ देखने को मिल जाता है। देखो वैसे इस स्मार्टफोन को मैं उन यूजर्स के लिए ज्यादा रिकमेंड करना चाहूंगा जिनको क्लीन स्मार्टफोन चाहिए एंड बैलेंस टाइप का स्मार्टफोन चाहिए, तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हो कर्व डिस्प्ले के साथ। एंड गाइस अब वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं लास्ट सेकंड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि भाई लावा की तरफ से lavablazecurve5g smartphone है, जो कि हाल फिलहाल के अंदर ही लॉन्च हुआ है। और भाई लावा के लिए तारीफ है, इस कम बजट के अंदर आपको अच्छे स्मार्टफोन प्रोवाइड कराते हैं, वो भी कर्व डिस्प्ले के साथ। अब इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो इसके बैक में आपको ग्लास बॉडी देखने को मिल जाती है और इसकी डिजाइन है ना एकदम प्रीमियम क्वालिटी की फील होती है अगर आप इसको हाथ में पकड़ते हो। पीछे से भी कर्व है एंड आगे से भी कर्व आपको मिल जाता है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर रन करता है, 8.8 एम एम की थिकनेस है, 189 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो गाइस थोड़ा सा भारी स्मार्टफोन है क्योंकि इसके बैक में आपको ग्लास बॉडी मिलती है। एंड इस स्मार्टफोन की अब डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, जो कि इसका हाईलाइट पॉइंट है, यानी गाइस 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, 120 हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले, पंचुअल कटआउट के साथ मिलती है। और यहाँ पे आपको एच डी आर टेन सर्टिफाइड है, वाइड वाइल एडवांस सपोर्ट मिल जाता है। लेकिन पिछले स्मार्टफोन में आपको 950 नीट्स की पीक ब्राइटनेस थी, लेकिन इसके अंदर आपको 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है, तो थोड़ा सा कम कर दिया, लेकिन आउटडोर में आपको काफी ब्राइट डिस्प्ले मिलेगी। एंड डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, कलर्स और काफी अच्छे मिल जाते हैं, डिटेल भी काफी अच्छी है, तो डिस्प्ले से तो कोई भी शिकायत नहीं है। एंड गाइस इस स्मार्टफोन के अंदर कैमरा क्वालिटी भी काफी अच्छी मिल जाती है, जो कि सोनी के सेंसर के साथ देखने को मिलती है। यानी गाइस बैक में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप है, जिसमें से मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का जो किसी काम का नहीं है। एंड इसके फ्रंट में आपको मिल जाती है भाई थर्टी टू मेगापिक्सल की सेल्फी है। तो इसके मेन कैमरे के अंदर आपको सोनी का सेंसर मिल जाता है। तो इसके बैक कैमरे से आप फोर के तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो थर्टी एफपीएस पे एंड फ्रंट कैमरे से आप टेन एटी में ही रिकॉर्ड कर पाओगे। देखो कैमरा क्वालिटी की बात करूं तो स्टिल भी काफी अच्छी तरीके से निकल के आ जाती है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं जो पिछला स्मार्टफोन है उससे बेटर कैमरा क्वालिटी मिल जाती है। काफी अच्छी तरीके से एक्सपोजर एंड लाइट को मेंटेन कर लेता है, तो इस वजह से लो लाइट कंडीशन में भी अच्छी फोटो निकल के आ जाती है। एंड इसी के साथ यहाँ पर आपको मिल जाता है इस मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी फिफ्टी वाला चिपसेट है, यानी पिछले स्मार्टफोन वाला ही चिपसेट इसके अंदर चिपका दिया है। यानी यहाँ पर आपको साढ़े पांच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। यानी पबजी के अंदर अगर बात करें तो 60 एफपीएस की गेमिंग आप इसके अंदर कर पाओगे। एंड गाइस यहाँ पर आपको एट जीबी की वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हो जो किसी काम की नहीं है। एंड पांच हजार एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो बैटरी डिपार्टमेंट भाई पिछले स्मार्टफोन से थोड़ा सा कम कर दिया, वैसे बैटरी एक दिन आराम से चल जाएगी। एंड इसी के साथ सिक्योरिटी के लिए आपको मिल जाता है भाई इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है और यहाँ पर आपको डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट मिल जाता है, L P D D R five X RAM मिल जाती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो काफी अच्छे फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक और अच्छा फीचर्स मिल जाता है, यानी किसी की कॉल को आप इसके अंदर रिकॉर्ड करते हो, यानी खुद का डायलर इसके अंदर देखने को मिलता है। ये आपको पिछली स्मार्टफोन में भी मिलता है। और गाइस लावा ने प्रॉमिस करा है, यानी टू इयर्स का ओएस अपडेट मिलेगा एंड थ्री इयर्स का सिक्योरिटी पैच अपडेट देखने को मिलेगा। एंड गाइस फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आपको अठारह हजार रुपये मिल जाती है। And eight G B RAM two fifty six G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस उन्नीस हजार रुपये मिलती है। तो आप किसी भी स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हो अगर आपको एक लावा का स्मार्टफोन चाहिए। देखो इस फोन को मैं उन यूजर्स के लिए ज्यादा रिकमेंड करना चाहूंगा जिनको गाइस एक डिस्प्ले की क्वालिटी के साथ अच्छा कैमरा सेटअप भी चाहिए, तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस अब वीडियो में थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए बात करते हैं नंबर वन वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो है कि Infinix zero thirty five G smartphone है। देखो गाइस काफी अच्छा वर्क कर रहा है इन्फिनिक्स अभी के टाइम पे, यानी कम बजट के अंदर और हर एक बजट के अंदर आपको इसके स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं जिसके अंदर डिसेंट टाइप के फीचर्स मिलते हैं और एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन होता है। तो इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इसकी जो डिजाइन है ना, इस बजट के अंदर एकदम प्रीमियम क्वालिटी की फील कराती है, यानी ऐसा लगेगा आपको तीस से चालीस हजार रुपए का स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं, क्योंकि डिजाइन ही काफी यूनिक है। और अच्छी बात यह है कि इसके बैक में आपको वीगन लेदर डिजाइन मिल जाती है जो कि देखने में काफी ज्यादा ब्यूटीफुल लगती है। एंड अब इस स्मार्टफोन के मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड थर्टीन पर रन करता है, सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है, वन एटी फाइव ग्राम का स्मार्टफोन है। तो गाइस काफी स्लिम स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो पिछले सभी स्मार्टफोन से, एंड हाथ में भी काफी हल्का फील होगा। अब इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, यानी गाइस सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की फुल एच डी डिस्प्ले जो कि एक एमोलेड है। एंड गाइस वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की स्मूथ डिस्प्ले है, थ्री सिक्सटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है जो कि पंचुअल कटआउट के साथ मिलती है। और गाइस कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिल जाती है। और आउटडोर के लिए आपको मिलती है नाइन फिफ्टी नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है काफी बढ़िया लगी मेरे को, क्योंकि यहाँ पर आपको थ्री डी तो आपको मिली जाती है, उसी के साथ आपको ब्यूटीफुल डिस्प्ले मिल जाती है, कलर्स काफी अच्छे मिल जाते हैं, शार्प डिस्प्ले आपको मिल जाती है। एंड गाइस इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं, यानी बैक में आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप है जिसमें से मेन कैमरा 108 मेगापिक्सल का है एंड इसके अलावा 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर एंड इसके फ्रंट में आपको मिल जाती है 50 मेगापिक्सल की सेल्फी। और गाइस अच्छी बात यह है कि इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 एफपीएस पे। तो ओवरऑल देखा जाए तो जो कैमरे की क्वालिटी है ना वो यहाँ पर आपको टॉप नॉच की मिल जाती है और इसके जो कैमरे के अंदर आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, काफी अच्छे इफेक्ट को मिलते हैं। तो कैमरे डिपार्टमेंट यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है, काफी अच्छे कलर्स निकलते हैं। देखो लो लाइट और डे लाइट कंडीशन में अच्छी फोटो निकल के आ जाती है, लेकिन इसकी जो वीडियो क्वालिटी है वो मुझे उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगी। एंड गाइस यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8020 वाला चिपसेट मिल जाता है, यानी गाइस यहाँ पर आपको साढ़े आठ लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है। तो परफॉर्मेंस वाइज ये स्मार्टफोन आपको डिसेंट लेवल का, यानी गेमिंग भी आप इसके अंदर कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर आपको वेपर चैम्बर कूलिंग का सपोर्ट मिल जाता है, तो जिससे आपका स्मार्टफोन हीट नहीं होगा। एंड गाइस इसी के साथ आपको मिल जाती है भाई पांच हजार एम एच की बैटरी है, 68 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो फास्ट चार्जिंग आपको काफी अच्छी मिल जाती है, क्योंकि 48 मिनट के अंदर 0 टू 100% चार्ज हो जाता है। और इसके अलावा गाइस इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, तो ऑडियो का आउटपुट काफी बढ़िया रहेगा। एंड इसी के साथ फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं तो eight G B RAM two fifty six G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है बाईस हजार रुपए के बजट के अंदर। और अगर आपके पास एक्सिस का क्रेडिट कार्ड है तो ग्यारह सौ रुपए का डिस्काउंट आपको मिल जाता है। और अभी के टाइम पे कुछ दिन पहले यहाँ पे काफी अच्छा डिस्काउंट चल रहा था ढाई हजार रुपए के आसपास, वो भी एच डी एफ सी और एस बी आई के डेबिट कार्ड पे। कुछ टाइम आप इस पर वेट कर सकते हो, मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। तो इस फोन को मैं उन्हीं के लिए ज्यादा रिकमेंड करूंगा जिनको भाई एक इन्फिनिक्स की तरफ से अच्छी कैमरा क्वालिटी चाहिए, डिस्प्ले भी टॉप नॉच की हो और डिजाइन भी डिसेंट हो, आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस ये थे आपके बेस्ट स्मार्टफोन जिनको आप कंसीडर कर सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड के बजट के अंदर। अगर आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और आपसे मिलता है अगली वीडियो के अंदर।